हेलो दोस्तों, मैं technical dost India सत्यपाल शर्मा। आप अगर एक स्मार्टफोन यूज़ करते हैं तो उसके अंदर मेमोरी कार्ड ज़रूर यूज़ करते होंगे। कुछ दुकानदार क्या करते हैं, मेमोरी कार्ड को आपको पूरी जानकारी न होने के कारण आपको बहुत ही आसानी से ठग लेते हैं। तो आप जैसे मान लो कोई भी आपका मेमोरी कार्ड कभी भी करेक्ट हो जाता है या किसी कारणवश खराब हो जाता है, तब आप किसी दुकानदार के पास जाते हो और आप सीधा बोलते हो उसको कि चार जी बी, छः जी बी, आठ जी बी मेमोरी कार्ड दो। लेकिन आप लोग उसकी न तो कोई क्लास की बात करते हो, न उसकी स्पीड की बात करते हो और ना उसके ट्रांजेक्शन और ना ही आप किसी प्रकार के टाइप की बात करते हो। तो मेमोरी कार्ड का जो टाइप होता है वो डिपेंड करता है उसके स्टोरेज पर, वो कितनी कैपेसिटी अपने अंदर कवर कर सकता है। तो आइए देखते हैं अपने डिस्प्ले पे, फॉर एग्जांपल समझते हैं कैसे। एस डी कार्ड टाइप, यदि आपका मेमोरी कार्ड एक सौ अट्ठाईस एम बी से लेके चार जी बी तक है तब वो एस टी एस सी के अंदर आता है, जिसे सिक्योर डिजिटल स्टैंडर्ड कैपेसिटी बोलते हैं। यदि आपका मेमोरी कार्ड चार जी बी से लेके बत्तीस जी बी तक है तब उसका टाइप होगा S D H C, secure digital high capacity. यदि आपका मेमोरी कार्ड चौंसठ जी बी से लेके टू टी बी तक है तब उसका टाइप होगा S D X C, secure digital extend capacity. ये अब बात करते हैं मेमोरी कार्ड की क्लास की। तो मेमोरी कार्ड के आप साइड में लिखा हो देखेंगे कि चार, फोर, फाइव, सिक्स ऐसे लिखा हुआ होता है, टेन। उसका मतलब क्या होता है, मेमोरी कार्ड की स्पीड और क्लास के आधार। तो दो नंबर पॉइंट है क्लास। जो मेमोरी कार्ड के अंदर क्लास लिखा हुआ होता है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि क्लास के आधार पर ही मेमोरी कार्ड की रेट तय की जाती है। तो आपको स्क्रीन पे दो एक जैसे मेमोरी कार्ड दिख रहे होंगे, सोलह जी बी का मेमोरी कार्ड और ये भी सोलह जी बी का मेमोरी कार्ड। तो सेम जी बी तो सेम ही है उनकी, लेकिन एक मेमोरी कार्ड पे लिखा है फोर और एक पे लिखा है टेन। इसका मतलब ये हुआ कि ये मेमोरी कार्ड चार एम बी प्रति सेकंड कॉपी करेगा आपके लैपटॉप में, जब भी उसके अंदर आप कोई भी फाइल ट्रांसफर कर रहे हो। और दस वाले के अंदर इसका मतलब ये हुआ कि आपके लैपटॉप या किसी भी पेन ड्राइव में कोई भी आप फाइल उसके अंदर डाल रहे हो तो वो दस एम बी प्रति सेकंड फाइल भेजेगा उसके अंदर। यदि आपके मेमोरी कार्ड में सिक्स एम बी पी एस लिखा होता है तब भी इसका मतलब ये हो गया कि वो आपका मेमोरी कार्ड जो फाइल ट्रांजैक्शन करेगा, कॉपी करोगे आप अपने लैपटॉप के अंदर, तब वो एक सेकंड के अंदर छह एम बी फाइल लेगा। या आप उसे लैपटॉप के अंदर कॉपी कर रहे हो तो वो छह एम बी फाइल प्रति सेकंड लैपटॉप के अंदर डालेगा।
अब बात रहती है कि आप लोग के लिए कौन सा मेमोरी कार्ड बेस्ट रहेगा। जैसे D L C R camera है, एच डी रिकॉर्डिंग आप कर रहे हो, उनके लिए कौन सा मेमोरी कार्ड सबसे बेस्ट रहेगा। तो यदि आप नॉर्मल रिकॉर्डिंग या फोटो खींचने के लिए कर रहे हो तब आपके लिए फोर वाला बेस्ट रहेगा, फोर क्लास वाला। और उससे ज़्यादा जैसे हाई क्वालिटी फोर के के अंदर रिकॉर्डिंग कर रहे हो तब आपसे कम से कम दस क्लास वाला मेमोरी कार्ड होना ही चाहिए, जिससे आपको बेस्ट रिकॉर्डिंग मिल सके। क्योंकि एच डी की जो फाइलें होती है वो काफ़ी हैवी फाइलें होती हैं, ताकि उस फाइल को अंदर मेमोरी तक भेजने के लिए फाइल का ट्रांजेक्शन फटाफट हो सके, इसलिए। तो दोस्तों कैसी लगी मेरी जानकारी? अब आप किसी भी दुकान पे जाओ तो इन बातों का जरूर ध्यान रखना। क्लास है वो सबसे ज़्यादा मायने रखती है। जैसे ही क्लास आप फोर देखो और टेन देखो तो आप अनुमान कर लेना कि टेन वाला थोड़ा महंगा है और फोर वाला थोड़ा सस्ता। तो क्लास के आधार पर मेमोरी कार्ड को आप पता चल जाएगा। जैसे भी आप किसी दुकान पे मेमोरी कार्ड खरीदने जाओ तब आपको ये जानकारी हमेशा ध्यान में रखनी है कि दुकानदार जैसे आपको मेमोरी कार्ड दे तब आपको क्लास देखना बहुत ज़रूरी है। यदि फोर लिखा है तो वो थोड़ा सस्ता होगा, टेन लिखा है तो वो थोड़ा उसे महंगा होगा। इससे दुकानदार आपको ठग नहीं पाएगा। और मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।